अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए May 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं May 2024 की Love Tarot Reading. Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि May 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द टोम ऑफ Love. और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग्स या तो हो रही हैं या फिर आप चाह रहे हैं, और कहीं ये एंडिंग बिगनिंग्स इतनी कंफर्टेबल नहीं हो, होती हुई दिख रही हैं। और नॉर्मली भी देखिए स्कॉर्पियोज, कोई भी चीज़ भले ही हमें सर्व ना कर रही हो, लेकिन उसके साथ हमारा इतना कंफर्ट जोन हो जाता है कि हम चाह कर भी उसको लेट गो नहीं कर पाते हैं, या फिर you know अंदर से हमारी एक इच्छा भी होती है कि ये चीज़ ख़त्म हो। जब वो ख़त्म हो रही होती है तो हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। और हो सकता है बहुत सारे स्कॉर्पियोज इसी तरीके की एनर्जी में रहें, या फिर से मैं कहूँगी कुछ के लिए बड़ी चीज़, कुछ के लिए छोटी मोटी चीज़ किसी भी लेवल पे एंड होती हुई दिख रही है, नई चीज़ शुरू हो रही है या फिर ऐसा आप करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि ऑल ऑफ अ सडन इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप काफ़ी स्टक महसूस कर रहे हैं। लिटरली अगर हम देखें स्कॉर्पियोज तो आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं कुछ चीज़ों से, सिचुएशन से, सर्कमस्टांसेस से, किसी इंसान से, या फिर लिटरली you know May starting में कुछ स्कॉर्पियोज के लिए हो सकता है अपने Partner से आप डिस्टेंस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए यहाँ पे फिजिकल लेवल पे हो सकता है कि आप इतना उनसे नहीं मिलना चाह रहे हैं, नहीं उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे आप स्टक हैं, यानी कि हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे इतनी ज़्यादा आपकी you know meetings नहीं हो रही हैं, इतना ज़्यादा आप नहीं मिल रहे हैं, लेकिन आप कहीं इमोशनल मेंटल लेवल पे अपने माइंड में उनके साथ स्टक हैं, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और आपकी काफ़ी कोशिश रह रही है कि आप अगेन या तो अपने Partner से या किसी सिचुएशन सर्कमस्टांस से आगे बढ़ें। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहता है काफ़ी you know एक इमोशनली लो वाली एनर्जीज आपकी मिड मई से लेकर एंड मई तक रहती हुई दिख रही हैं। खासकर मिड मई की बात करें तो कुछ Scorpios के लिए हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि कोई अपॉर्चुनिटी आपने मिस कर दी, जिस टाइम पे you know वो चीज़ जो आप चाहते थे वो हो सकती थी, उस टाइम पे आपने उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लिए। या फिर देखिए जो भी एक चीज़ मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा सब Scorpios के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, बट डेफिनेटली कोई चीज़ आपने मिस करी, आप उसके बारे में सोच रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके का रिग्रेट आपको रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है, यानी कि रिग्रेट की बात करता है, जो चीज़ें ठीक आपके Relationship में नहीं चल रही हैं उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, कहीं एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, उतना मोटिवेटेड इन जनरल या फिर you know किसी भी चीज़ को लेकर नहीं महसूस करता करते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी इमोशनली लो फील कर रहे हैं, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। और कभी-कभी होता है ना हमारे आसपास सब चीज़ें बहुत बढ़िया हैं, ठीक ठाक हैं, लेकिन हम किसी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी लाइफ भी आप महसूस कर सकते हैं जहाँ पे कोई भी चीज़ आपको वो एक्साइटमेंट, वो एंथुजियाज्म नहीं दे रही है। और फिर से कहूँगी एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आप रह रहे हैं। और जब भी, भी देखिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड आता है, मैं यही कहती हूँ all is not lost. Definitely कुछ चीज़ें हैं जिन पे वर्क करके अभी भी चीज़ों को ठीक किया जा सकता है, तो थोड़ा सा एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखने की ज़रूरत है। मन ही मन के लिए देखें तो यहाँ पे विंड का कार्ड कहता है कि अभी भी आपको फेथ है, अभी भी आपको कॉन्फिडेंस है, जिन गॉड को आप मानते हैं उन पे, अपने Partner पे, खुद पे या फिर इस Relationship पे, और आप बहुत धीरे धीरे बहुत जेंटली चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं। आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे, आप जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे। सरफेस लेवल के लिए कुछ चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, लेकिन फिर भी मन में आप इत्मीनान रखे हुए हैं। यहाँ पे लॉन्ग टर्म कमिटमेंट का कार्ड कहता है आप अपने Partner के साथ लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं। अब देखिए लॉन्ग टर्म सब Scorpios के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है आप शादी चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, कुछ के लिए लिव इन हो सकता है। तो किसी भी फॉर्म में कोई भी चीज़ हो, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए आप long term connection, long term relationship partner के साथ मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं।
तो देखिए आपके Partner ने कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में एक पॉज लिया हुआ है। यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं। हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस उनकी तरफ से लेने की ज़रूरत है और वो नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। कहीं you know जो भी पीछे आप दोनों के बीच में हुआ उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि भाई इस तरीके से अगर आगे चीज़ें रहीं तो क्या होगा, और उसी के ही बेसिस पर future course of action decide करना चाह रहे हैं या फिर ओवरऑल ही डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं। और फिर से कहूँगी बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, मन ही मन के लिए लुकिंग एट वन अनदर का कार्ड कहता है। इन द प्रोसेस वो आपके बारे में सोच भी रहे हैं, आपको देख भी रहे हैं, आप पे उनकी नज़र भी है, मैं ऐसा कह सकती हूँ। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपको स्पाई कर रहे हैं, आपको सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं। मिड मई के लिए suffering and eight of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know या तो बहुत तेज़ी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा स्लो हो रहे हैं और कहीं you know जिस डायरेक्शन में उनको एक्शन इनिशिएटिव्स लेने चाहिए उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। सफरिंग का कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर मन ही मन काफ़ी परेशान होते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से मायूस भी होते हुए दिख रहे हैं, कोई चीज़ अगेन उनको काफ़ी बॉदर कर रही है। एंड एंड मे के लिए six of wands reverse and aloneness के कार्ड्स कहते हैं या तो वो एक स्पेस अपने लिए चाह रहे हैं, थोड़ा सा you know अपने लिए टाइम चाह रहे हैं, या फिर एक अकेलापन वो महसूस कर रहे हैं। और सरफेस लेवल के लिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक ईगो उनकी तरफ से रहता हुआ दिख रहा है, या फिर लोग क्या कहेंगे इसके बारे में ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं, या you know आगे बढ़ना चाह रहे हैं इस Relationship में लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं। अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है द टॉवर, और टॉवर का कार्ड कहीं द टोम ऑफ लव वाली एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है। और ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सडन एंडिंग बिगनिंग की बात करते हैं, सडनली एक शिफ्ट आने की बात करते हैं, सडनली किसी भी सफोकेटिंग सिचुएशन से बाहर निकलने की बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही कहीं मई स्टार्टिंग में आपके लिए भी हमने देखा और एक कंबाइंड एनर्जीज में भी टॉवर का कार्ड इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। तो देखिए फिर से ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत एक गुस्सा, बहुत एक फ्रस्ट्रेशन आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को आ रहा है और किसी चीज़ को अगर मन में बहुत टाइम से रखा हुआ था तो वो सडनली ब्लास्ट हो रही है। यहाँ पे कुछ के लिए अगर आपने प्यार बहुत सप्रेस करके रखा हुआ था आपके Partner ने तो वो ब्लास्ट हो रहा है और तरीका थोड़ा सा गलत रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है अगर गुस्सा बहुत टाइम से भर के रखा हुआ है या फिर बढ़ता जा रहा था वो ब्लास्ट हो रहा है, या फिर किसी सिचुएशन में जो बॉदर कर रही थी उसमें से सडनली बाहर निकल रहे हैं। अगेन किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग रह रही है।
इतनी कंफर्टेबल नहीं रह रही हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए वेटिंग का कार्ड कहता है, हो सकता है बहुत टाइम से स्कॉर्पियोज आप या आपके Partner आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि the Tomb of love and tower के कार्ड्स कहीं सेम एनर्जीज हैं और टॉम ऑफ लव का कार्ड आपके लिए आया है। तो हो सकता है कि किसी चीज़ के लिए आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं Partner की तरफ से, या फिर अदरवाइज़ वो हो ही नहीं रहा, और ये you know waiting वाली एनर्जीज की वजह से एक जो गुस्सा आपके मन में भर रहा था या जो भी चीज़ आपके मन में भर रही थी उसका ब्लास्ट हो रहा है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है बस बहुत हो गया और वेट नहीं करना, आप खुद को इसमें से निकालना है। अगेन सब स्कॉर्पियोज और उनके Partner के लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी। जो भी मेरे माइंड में आया मैंने कहा। यहाँ पे वेटिंग का कार्ड कहता है मन ही मन या तो वेट कर रहे हैं या फिर वेटिंग से बहुत फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, और कहीं मिड मे में किसी लेवल पे चीज़ें बेटर होती हुई दिख रही हैं, क्योंकि टोटलिटी का कार्ड हैप्पीनेस जॉय की बात करता है, कहीं एक टोटल इन्वॉल्वमेंट की बात करता है, तो किसी लेवल पे आप लोगों की बातचीत हो सकती है। लेकिन सरफेस लेवल के लिए द स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक नेगेटिव एनर्जी भी रहती हुई दिख रही है, कहीं you know एक क्लैरिटी नहीं रहती हुई दिख रही है, या फिर आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई बहुत ज़्यादा गिव किया इस Relationship को और उस तरीके से वापसी नहीं मिली, कहीं वो एनर्जीज वेस्ट हो गई और कहीं डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं। तो कहीं फिर से कहूँगी मिड मे में चीज़ें किसी लेवल पे बेटर होती हुई दिख रही हैं, और इस टाइम पे अगर पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखा, अगर एक क्लैरिटी रखते हुए चीज़ों को डील किया तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। और अगर ऐसा नहीं किया तो एंड मे में अगेन देखिए the dark night of the soul का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं, कुछ डिफ़िकल्टीज, कुछ परेशानियां मन ही मन महसूस कर सकते हैं। और सरफेस लेवल के लिए थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो you know कोई तीसरे इंसान की इन्वॉल्वमेंट है, अब तीसरा इंसान ज़रूरी नहीं है लव ट्रायंगल हो, आपका कोई फैमिली मेम्बर या फिर आपकी तरफ से कोई इंसान हो सकता है, या आपके Partner की तरफ से हो सकता है, या फिर हो सकता है सिंपली किसी सेलिब्रेशन में आप लोग मिले मिल रहे हैं एक दूसरे से, एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर you know फन मज़ा मस्ती करना चाह रहे हैं एक दूसरे के साथ, कहीं अपनी बातें शेयर करना चाह रहे हैं, कहीं एक दूसरे के साथ रिकनसाइल करना चाह रहे हैं, और इसी से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी हो सकता है ग्रुप में आप लोगों की ठीक-ठाक बातचीत हो रही है, लोगों के बीच में होते हैं तो फिर कनेक्ट करते हैं, लेकिन अदरवाइज मन ही मन कोई चीज़ परेशान कर रही है, कोई चीज़ बॉदर कर रही है। तो I know Scorpios की बहुत ग्रेट एनर्जीज मे मंथ के लिए नहीं है, मिड मे में थोड़ा सा ठीक रहता हुआ दिख रहा है। और इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, मैंने बहुत डिटेल में आपकी एनर्जीज़ पे बात करी है, आपके Partner की एनर्जीज़ पे बात करी है। बियॉन्ड द पॉइंट Partner को तो आप कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन अपनी एनर्जीज़ पे वर्क करके आप मे मंथ को किसी लेवल पे बेहतर कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है बहुत एक्सपेक्टेशन Partner से ना रखें।
एंड कहीं you know negative frame of mind में ना आए। और अगर आप थोड़ा सा डीमोटिवेट हो रहे हैं या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग दिख रहा है, तो कॉन्शियस एफर्ट के साथ, कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ कुछ करें जिससे कि वो एक एक्साइटमेंट, वो एक एंथुजियाज्म आपका बरकरार रहे। और यस, मई मंथ में बहुत ज़्यादा आप उम्मीदें अपने Partner से, फिर से मैं कहूँगी, ना रखें। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।